स्वागत है आपका वीएस मोटिवेशन के एक और वीडियो में, मैं हूं विकास। दोस्तों, जब भारत का थर्ड क्वार्टर का gdp आया था तो पूरी दुनिया चौंक गई थी, लेकिन उन्होंने कहा कि ये तो बस एक बार था, हो गया तो हो गया, इसके बाद से ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि थर्ड क्वार्टर में भारत की जो gdp growth थी वो आठ परसेंट के पार थी और दुनिया ने एज्यूम किया था साढ़े छह सात परसेंट तक रहेगी, लेकिन हमने आठ का टारगेट दिया। लेकिन इस बार के फोर्थ क्वार्टर का जो प्रेडिक्शन है इसमें World Bank भी बोल रहा है और भारत के फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन के द्वारा भी स्टेटमेंट जारी किया गया है। तो चलिए समझते हैं कि आखिर भारत का फोर्थ क्वार्टर का gdp growth कितना रहने वाला है। अगर आप Share Market में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपको भारत के हर क्वार्टर के gdp के बारे में पता रहना चाहिए कि भारत की gdp कितनी परसेंट से ग्रोथ कर रही है, और भारत के इसी ग्रोथ को देख करके पूरी दुनिया भारत में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहती है, भारत के स्टॉक मार्केट में अपना पैसा लगा रही है, चाहे वो अमेरिका हो, कनाडा हो, कई ऐसे कंट्री हैं जो अपने पैसे को भारत में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्योंकि उनको पता है कि भारत का जो ग्रोथ है वो पूरी दुनिया में सबसे आगे है। अगर हम अपना पैसा भारत के मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे तो हम भी ग्रो कर जाएंगे। तो भारत के ग्रोथ का फायदा विदेशी लोग उठा रहे हैं, भारत के लोग भी उठा रहे हैं, लेकिन बहुत कम, क्योंकि भारत के बहुत सारे लोगों को Share Market में पैसा इन्वेस्ट करना नहीं आता है, इसलिए इसका फायदा विदेशी लोग उठा रहे हैं। तो अगर आप Share Market में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जिस तरह से भारत ग्रो कर रहा है, अगर आप उस तरह से ग्रो करना चाहते हैं तो आप भी Share Market में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। Share Market में पैसा इन्वेस्ट कैसे करना है, इसके लिए आपको हमारे प्लेलिस्ट पर जाना है, वहां पर आपको Share Market का वीडियो मिलेगा, उसे आप देख करके समझ सकते हैं कि आखिर Share Market में पैसा इन्वेस्ट कैसे करते हैं। ना अगर बात करें भारत के फोर्थ क्वार्टर के ग्रोथ रेट के बारे में, तो इसको लेकर के हमारे भारत के फाइनेंशियल मिनिस्टर निर्मला सीतारमन के द्वारा कहा गया है कि भारत का जो फोर्थ क्वार्टर का जो gdp growth है वो आठ परसेंट या इससे भी ज्यादा रहने वाला है, यानी कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस का जो लास्ट क्वार्टर का ग्रोथ है वो आठ परसेंट के पार रहने वाला है। अब हमारे इन्वेस्टर के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है गाइस? ये जो हर क्वार्टर की gdp growth होती है, इससे पता चलता है कि भारत के मार्केट में कितना दम है, इससे पता चलता है कि आने वाला मार्केट का ग्रोथ कैसा रहने वाला है। भारत की फोर्थ क्वार्टर की gdp growth आठ परसेंट से ज्यादा हो सकती है, ये सिर्फ भारत के फाइनेंस मिनिस्टर नहीं बल्कि World Bank के द्वारा भी कहा जा रहा है। World Bank खुद बोल रही है कि भारत की जो gdp growth है वो सबसे आगे रहने वाली है, बाकी जितने भी बड़े बड़े कंट्री है उनकी gdp growth पांच परसेंट से आगे नहीं निकलने वाली है, लेकिन भारत आठ परसेंट को भी टच कर सकता है। जब World Bank ये बात बोलता है तो दुनिया के जितने भी इन्वेस्टर है उनको विश्वास होता है कि सच में भारत का मार्केट इतना तेजी से ग्रो करने वाला है। ऐसे में पूरी दुनिया के जितने भी बड़े बड़े इन्वेस्टर हैं, चाहे वो ब्लैक रॉक हो, गोल्डमैन सैक्स, सब अपना पैसा भारत के स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। पूरे दुनिया की तमाम अर्थव्यवस्था स्ट्रगल कर रही है, वही भारत अपने लाख खामियों के बावजूद लगातार ग्रो पर ग्रो किया जा रहा है। लेकिन इसका फायदा भारतीय लोग नहीं उठा पा रहे हैं, क्योंकि भारतीय लोगों को अपना पैसा इन्वेस्ट करना नहीं आता है। भारत में लोग Share Market में पैसा इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन ना के बराबर। एक सौ चालीस करोड़ की आबादी में मात्र दो परसेंट या एक परसेंट लोग ऐसे होंगे जो अपना पैसा Share Market में इन्वेस्ट करते हैं और कमाते हैं। वहीं दुनिया के बड़े बड़े इन्वेस्टर भारत आ रहे हैं और भारत ग्रो कर रहा है तो उनका पैसा भी ग्रो कर रहा है और वो भारत का पैसा अपने देश लेकर के चले जा रहे हैं, क्योंकि भारतीय लोगों को पैसे से पैसा कमाना नहीं आता है। भारत के आम नागरिक के पास अगर एक करोड़ रुपया आएगा तो वो सोचेगा मैं घर बनाऊंगा, आईफोन लूंगा, कार लूंगा। लेकिन जो स्मार्ट लोग होते हैं, जिनके पास फाइनेंशियल नॉलेज होता है, वो उस एक करोड़ रुपया को इन्वेस्ट करते हैं और उससे जो प्रॉफिट आता है उससे मजे करते हैं और उनका जो इंट्रेंसिक वैल्यू है, जो उनका मूल पैसा है, वो उनके पास बना रहता है। भारत का खजाना लगातार बढ़ते जा रहा है, लेकिन इसका फायदा भारत के आम नागरिक नहीं उठा पा रहे हैं, क्योंकि आम नागरिक को ग्रो करना नहीं आता है। भारत का फॉरेन रिजर्व छह सौ बिलियन डॉलर के पार जा चुका है और करीबन हर हफ्ते 100 मिलियन डॉलर का ग्रोथ देखने को मिल रहा है हमारे खजाने में। तो भारत की gdp भी लगातार ग्रो कर रही है और भारत का जो फॉरेन रिजर्व है वो भी लगातार ग्रो कर रहा है। ओवरऑल भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से ग्रो कर रही है और अगर अर्थव्यवस्था ग्रो कर रही है इसका मतलब इंडियन स्टॉक मार्केट भी ग्रो कर रहा है। भारत की हर कंपनियां ग्रो कर रही है और उन कंपनियों में जिन लोगों ने भी अपना पैसा इन्वेस्ट किया है वो भी ग्रो कर रहे हैं, चाहे वो डेली बेसिस पर ग्रो कर रहे हो या फिर शेयर के थ्रू ग्रो कर रहे हो, लेकिन वो ग्रो कर रहे हैं। तो अगर आपको ग्रो करना है, आप भी अगर Share Market में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ स्टार्ट कर सकते हैं। Share Market के बेसिक चीजों को स्टेप बाय स्टेप समझ सकते हैं। सिंपल आपको प्लेलिस्ट पर जाना है और आपको शुरू से वीडियो को देखना है। धीरे धीरे आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाएगा Share Market क्या है और Share Market में पैसा इन्वेस्ट कैसे करते हैं। अगर आप Share Market में पैसा इन्वेस्ट नहीं भी करना चाहते हैं तो भी आप Share Market को समझ सकते हैं, ताकि जब आप पैसा कमाओ तो आप अपने पैसे को सही से यूटिलाइज कर सको। अपने पैसे से पहले पैसा कमाओ, उसके बाद उससे जो प्रॉफिट आए उस प्रॉफिट को यूज करो। ये है रियल तरीका ग्रो करने का। I hope कि गाइस आप इन सारी चीजों को समझ पाए होंगे। Now thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।